नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी sahaykadhyapkoं के आकलन परीक्षा की तैयारी को लेकर के और 101% सफलता प्राप्त कराने के लिए। तो आप सभी यहां पर आकलन परीक्षा में 101% सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको हम बता देते हैं कि जैक के तरफ से यह स्पष्ट घोषणा कर दिया गया है कि आपकी एग्ज़ाम मई में होगी और आपका जो एग्ज़ाम होगा वह पाठ्यक्रम पर आधारित प्रश्नों पर होगा। और आप लोग यहाँ पर बहुत से ऐसे नोट्स को परचेज किए हैं जो आपको एक्सरसाइज वाइज पाठ्यक्रम पर आधारित प्रश्न का नोट्स नहीं है। तो यदि आप 101% सफलता प्राप्त करना चाहते हैं और कम पढ़ करके अधिक सफलता लेना चाहते हैं तो वो आपका टेक्स्ट बुक है। यदि आप टेक्स्ट बुक पढ़ लेते हैं तो अच्छी बात है, नहीं पढ़ पाते हैं तो हमारे चैनल पर ओनली फॉर टेक्स्ट बुक पर टेक्स्ट बुक पर आधारित जैक मॉडल पाठ्यक्रम पर आधारित सारे प्रश्नों का नोट्स यहाँ पर बनाया गया है जो कि आपको जैक मॉडल पर आधारित होगा और आपके टेक्स्ट बुक का exercise wise notes NCERT PDF आपको मिलेगा और यहाँ पर साथ में तैयारी भी कर सकते हैं आप। तो अभी आपको मेगा ऑफर दिया जा रहा है, पाँच सौ एक रुपये वाले कोर्स से सिर्फ और सिर्फ तीन सौ इक्यावन रुपये में परचेज आप कर सकते हैं और यहाँ पर मई जून जब तक परीक्षा होती है तब तक आप पढ़ सकते हैं। और यदि आप चाहते हैं कि केवल हम यहाँ पर नोट्स को ही परचेज करें तो आप नोट्स ले सकते हैं। प्रत्येक विषय का नोट्स आपको उनतीस रुपये में होली के शुभ अवसर तक दिया जा रहा है। तो आप उनतीस रुपये में लेकर के किसी भी सब्जेक्ट का नोट्स और पीडीएफ पढ़ सकते हैं। और पूरी क्लासेज को ज्वाइन करना चाहते हैं तो तीन सौ पचास रुपये में पूरी क्लासेज को आप ज्वाइन करके मई तक के लिए पढ़ सकते हैं। और यह केवल जो है आपको जैक मॉडल पाठ्यक्रम पर आधारित प्रश्न है जिसमें किसी भी प्रकार का आपको कुछ भी नहीं दिया गया है, एक्स्ट्रा केवल पाठ्यक्रम पर। तो आप सभी अवश्य देख लें। किसका पद सर्वोच्च होता है? भारत में जो है सबसे सर्वोच्च पद कौन होता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या कोई नहीं। अभी तक jharkhand के एग्जाम में यह दस बार प्रश्न आ चुका है। जो भी एग्जाम में जाइएगा उसमें जीके के अंतर्गत ये प्रश्न बार बार आ रहा है। तो हम वैसे ही प्रश्नों को आपको समावेश भी कर रहे हैं और आपको यह बताने का भी कोशिश कर रहे हैं कि टेक्स्ट बुक से कितना प्रश्न आ रहा है। तो भारत में किसका पद सर्वोच्च होता है? तो राष्ट्रपति का पद जो होता है सर्वोच्च होता है। अगला है, राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? चार वर्ष, पाँच वर्ष, छह वर्ष या कोई नहीं। तो राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? तो राष्ट्रपति का जो चुनाव है वो पाँच वर्षों के लिए होता है। और अब तक jharkhand के एग्जाम में दस बार पूछ दिया गया है, जेएसएससी कंडक्ट जितना भी एग्जाम कर रही है उसमें पूछा जा रहा है। तो इस तरह से jharkhand में आपकी भी परीक्षा है और आपके भी यहाँ से प्रश्न भिड़ने वाले हैं। सारे नोट्स और पीडीएफ को परचेज करते चलिए, देखते चलिए। आपकी आकलन परीक्षा, आपकी जेटेट परीक्षा, आपकी सहायक आचार्य परीक्षा यहाँ से एक सौ एक प्रतिशत निकल जाएगी। भाषण तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में शामिल है? भाषण तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में शामिल है? अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद बीस, अनुच्छेद इक्कीस या कोई नहीं। तो भाषण तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में शामिल है? तो देखिए ये जो अनुच्छेद शामिल है आपको भाषण तथा अभिव्यक्ति की, वो आपका हो जाएगा अनुच्छेद 19 में। किसमें है? अनुच्छेद 19 में। ये भी प्रश्न आया हुआ है। विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता प्रदान की गई है अनुच्छेद 21 में, अनुच्छेद 25 से 28 तक, अनुच्छेद 30 तक, अनुच्छेद 24 तक। तो यहाँ पर देखिए विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता जो प्रदान की गई है वो आपका अनुच्छेद जो है 25 से लेकर के 28 तक में दिया गया है। और यह भी प्रश्न आपका जेएसएससी में पूछा हुआ प्रश्न है। तो सारे प्रश्न आपके एनसीईआरटी, जेसीईआरटी जो भी है आपका टेक्स्ट बुक उसी से निकल के आ रहा है। इसलिए आप सभी इस टेक्स्ट बुक पर आधारित सारे प्रश्नों का नोट्स यदि एक बार देख जाइएगा तो आपको यहाँ पर 101% सफलता मिलने वाला है। राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है 29 अक्टूबर, 30 अक्टूबर, 31 अक्टूबर या 28 अक्टूबर। तो देखिए राष्ट्रीय एकता दिवस जो है वो 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। कितने अक्टूबर को मनाया जाता है? 31 अक्टूबर को। भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? 101 बारी प्रश्न आया हुआ है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल या कोई नहीं। तो भारत के प्रथम गृह मंत्री जो थे वो आपके थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। 101 बार आया है और आपका क्लास 8 का एक्सरसाइज 2 में यह प्रश्न दिया हुआ है। बताइए कि एनसीईआरटी को लोग नहीं देखते हैं और बदनाम करते हैं, कहाँ से प्रश्न आता है। सारा प्रश्न टेक्स्ट बुक से आ रहा है, कहीं से नहीं आ रहा है। बस टेक्स्ट बुक को पढ़ लीजिए, जो नहीं पढ़ पा रहे हैं वो यहाँ हमारे साथ जुड़िए, सारे प्रश्न का निचोड़ हम निकाल के आपको दे रहे हैं। अगला प्रश्न हो जाएगा, भारत का बिस्मार्क कहा जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल को, पंडित जवाहरलाल नेहरू को, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को या कोई नहीं। तो भारत का बिस्मार्क किससे कहा जाता है? बहुत ही बार, और ये जेटेट में दो बार आया है, दोनों बार जेटेट में आया कि भारत का बिस्मार्क किससे कहा जाता है। इसका राइट आंसर है सरदार वल्लभ भाई पटेल। देसी रियासतों का एकीकरण के कारण इन्हें भारत का बिस्मार्क भी कहा जाता है। 560 देसी रियासतों के एकीकरण में किसने भाग लिया? देखिए देसी रियासतों का एकीकरण में किसने भाग लिया, आ गया वो प्रश्न। पंडित जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल या कोई नहीं। तो यही वह सरदार वल्लभ भाई पटेल थे जो देसी रियासतों का एकीकरण किया। इसी एकीकरण के कारण इन्हें भारत का बिस्मार्क कहा जाता है और ये सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। ठीक है, ये प्रश्न बार बार आ गया है भारत का बिस्मार्क, तो आप भी याद रख लीजिएगा, शायद हो सके कि इस परीक्षा में भी आपको आ जाए। देखिए यहाँ पर हमने कुछ नोट्स आपको दे दिए हैं, इसी के लिए आप थोड़ा सा याद कर लीजिएगा। 2014 ईस्वी से प्रत्येक वर्ष 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि 31 अक्टूबर को भारत के प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म दिवस है। उन्हें भारत का बिस्मार्क कहा जाता है क्योंकि इन्होंने 560 देसी रियासतों का एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो इस मध्यान्ह भोजन योजना भारत में किसके सहयोग से संचालित है? मध्यान्ह भोजन योजना भारत में किसके योग सहयोग से संचालित है? यह प्रश्न अब तक 101 बार पूछ दिया गया है, यानी आपके jharkhand में ही जो जेटेट है उसमें भी आए हुए थे और इधर एग्जाम में भी आपका आया हुआ है, बाकी बिहार टेट में भी पूछा गया, ठीक है, और बिहार आकलन में भी पूछा गया है कि मध्याह्न भोजन योजना जो है भारत में किसके सहयोग से संचालित हो रही है? केंद्र सरकार के सहयोग से, राज्य सरकार के सहयोग से, केंद्र और राज्य दोनों के सहयोग से, या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए मध्याह्न भोजन योजना जो है वो दो प्रकार से संचालित हो रही है, वो केंद्र और राज्य दोनों की योजना है, ठीक है, केंद्र और राज्य दोनों की प्रायोजित योजना है। मध्याह्न भोजन योजना न केवल केंद्र का है न केवल राज्य का है, बल्कि दोनों के मध्यस्थता से यह संचालित हो रही है। मध्याह्न भोजन योजना भारत में सर्वप्रथम किस राज्य में लागू किया गया था, ठीक है। देखिए यही प्रश्न जो है आपको, आप देखिएगा तो जेटेट 2016 में आया था। अब आप यहाँ पर बताइए, ये प्रश्न जेटेट 2016 में आया और बहुत लोगों ने गलती किया था इस प्रश्न को, और ये कहाँ से मिल रहा है तो आपको देखिए क्लास सेवन एक्सरसाइज वन, ठीक है, इसी से मिल रहा है ना आपको। हमने यहाँ पर तो लिख दिया है कि किस किस एक्सरसाइज से है, आप जाकर के किताब भी मिला लीजिएगा। तो मध्याह्न भोजन योजना जो भारत में सर्वप्रथम किस राज्य में लागू किया गया था? तमिलनाडु, छत्तीसगढ़, jharkhand या केरल, ठीक है। तो देखिए मध्याह्न भोजन योजना, मिड डे मील योजना जो है सर्वप्रथम भारत के तमिलनाडु राज्य में लागू किया गया था। किसमें किया गया था? तमिलनाडु राज्य में लागू किया गया था। तो इस तरह से आप देखिएगा तो जेटेट में भी आपको यहीं से पूछा जाता है और आपको सारे नोट्स यहीं से पढ़ना है, ठीक है, यहीं से पढ़ करके आपको सफलता जरूर मिल जाएगी। आगे देखिएगा यहाँ पर मध्याह्न भोजन योजना किस उद्देश्य से लागू किया गया था? आखिर जो मिड डे मील है, जो मध्याह्न भोजन योजना जो हम लोग के स्कूलों में चलाई जा रही है, आखिर उसका उद्देश्य क्या था, क्यों मध्याह्न भोजन योजना लागू किया गया था? तो है बच्चों का नामांकन बढ़ाने के लिए, ऑप्शन दिया हुआ है बच्चों का नामांकन बढ़ाने के लिए, बी में है बच्चों की उपस्थिति बढ़ाने के लिए, सी में है बच्चों का पोषण स्तर में सुधार करने के लिए, और डी में है सभी। तो देखिए इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो आपका सभी हो जाएगा, क्योंकि मध्याह्न भोजन योजना लागू करने का सिर्फ एक मकसद नहीं था, विभिन्न उद्देश्यों से मध्याह्न भोजन योजना को लागू किया गया है। तो सबसे पहला तो मध्याह्न भोजन का सबसे पहला और मुख्य उद्देश्य था बच्चों का नामांकन बढ़ाने के लिए, क्योंकि बच्चे जो नहीं ठहरते थे तो जब मध्याह्न भोजन योजना लागू हुई तो बच्चों को नामांकन बढ़ने लगा। सरकारी विद्यालय में बच्चों का नामांकन क्या हुआ, बढ़ा, ठीक है। दूसरा क्या है, बच्चों की उपस्थिति बढ़ाने में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, अब मध्याह्न भोजन योजना जब आ गई तो बच्चों की उपस्थिति भी बढ़ने लगी। और तीसरा बच्चों का पोषण स्तर, यानी अब देखिएगा तो अभी जो आपका मिड डे मील में बहुत ज़्यादा सुधार किया जा रहा है, आपको हर दिन यहाँ पर अंडा देने की बात की जा रही है, फल देने की बात की, इससे क्या हो रहा है, तो इससे बच्चों को जो यहाँ पर जो गरीब तबके के बच्चे हैं जिनको शरीर में पोषण स्तर नहीं मिल पाता है, पोषक तत्व तो नहीं मिल पाता, उसके लिए उनका जो है स्वास्थ्य बिल्कुल सही रहे तो बच्चों का पोषण स्तर में बढ़ावा देने के लिए भी ये चलाया जा रहा है। तो इस तरह से इसका राइट आंसर सभी हो जाएगा ना। चलिए अगला है, मध्याह्न भोजन योजना पूरे देश में कब से लागू किया गया है? पूरे देश में जैसे सर्वप्रथम तो किया गया, लेकिन जब यह सफल हुआ और यह सभी जो है आपका जो उद्देश्य है पूरा होने लगा, तो इसको फिर पूरे देश में ना, भारत के पूरे जितने राज्य हैं सभी में लागू किया गया, वो कब से किया गया बताना है आपको। 2000 ईस्वी में, 2001 ईस्वी में, 2002 ईस्वी में, 2003 ईस्वी में, ठीक है। तो देखिए ये जो मिड डे मील योजना जो है, मध्याह्न भोजन योजना जो है पूरे देश में लागू कर दिया गया, ये कब से कर दिया गया? तो वह ईस्वी सन जो है आपका 2001 ईस्वी में पूरे सन में। और ये भी आपको देखिएगा तो जेटेट में 2013 में पूछ दिया गया था, ठीक है। तो इस तरह से देखिए ये क्लास सेवन का जो है बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन आपको बार बार टचिंग हो रहा है, तो आप सभी को यहाँ का नोट्स लेना नहीं भूलिएगा। और पीडीएफ नोट्स जितना है सब आपको यहाँ पर बना बनाया हुआ मिल रहा है, वो भी वो चीप रेट पर जो आपको प्रथम बार वीडियो में बता दिया गया। आप वहाँ से जा करके फ़ोन नंबर लेकर के आप ज़रूर तुरंत भर में फ़ोन करके नोट्स सारा ले लेंगे और सभी को तैयारी कर लीजिएगा नागरिक शास्त्र, ठीक है। और ये पर्यावरण के अंतर्गत भी आता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में समानता का प्रावधान है? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में समानता का प्रावधान है, ठीक है। अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद सत्रह या अनुच्छेद अट्ठारह। तो देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद में समानता जो है अनुच्छेद पंद्रह में प्रावधान है, यानी अनुच्छेद पंद्रह में आपको बताया गया है कि यहाँ पर समानता के आधार पर, यानी किसी को जो है भेदभाव नहीं करना है, जाति, धर्म, वर्ण, लिंग भेद के आधार पर यहाँ पर समानता दिया गया है ना। अमेरिकी गांधी किसको कहा जाता है? आपको बताना, अमेरिकी गांधी किसको कहा जाता है? ये भी प्रश्न आपका आया हुआ है। Doctor Martin Luther King, doctor Churchill, doctor Kinkor King, doctor Praveen Luther King, किसको कहा जाता है? अमेरिका गांधी आपको बताना, ठीक है। तो अमेरिका गांधी के नाम से किसको जाना जाता है आपको बताना है। Doctor Martin Luther, doctor Churchill, doctor Kinkor King या डॉक्टर प्रवीण लूथर। देखिए यहाँ पर अमेरिका के जो गांधी हैं उनको doctor Martin, doctor Martin Luther, ठीक है, डॉक्टर मार्टिन लूथर को कहा जाता है अमेरिका का गांधी, ठीक है। देखिए यहाँ पर ये इसके लिए नोट्स दिया गया है कि उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में विश्व शांति के लिए सबसे कम उम्र के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ठीक है। उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में विश्व शांति के लिए सबसे कम उम्र के नोबेल पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया था? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, डॉक्टर मार्टिन लूथर किंग को या किसी को नहीं। तो देखिए उन्नीस सौ चौंसठ में विश्व शांति के लिए भी सबसे कम उम्र के लिए जो नोबेल पुरस्कार के लिए सम्मानित किया गया था वो उन थे अमेरिकन गांधी और उनका नाम है आपको डॉक्टर मार्टिन लूथर किंग, ठीक है, डॉक्टर मार्टिन लूथर किंग को ही सम्मानित किया गया था। नागरिक अधिकार अधिनियम कब बना? उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी, उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी, उन्नीस सौ पचास ईस्वी या उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी। नागरिक अधिकार अधिनियम कानून कब बनाया गया? ठीक है, तो नागरिक अधिकार अधिनियम कानून जो है वो आपका उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में बना। किसमें बना आपको? उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में। जो नागरिक कितने वर्ष के नागरिक को वोट देने का अधिकार प्राप्त है। अब हम आपको बता दें, यह प्रश्न आप जो देख रहे हैं ये तो आपका एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक का है, लेकिन यहाँ पर अब jharkhand में इसलिए उसको लिखा जाता है जेसीईआरटी, लेकिन एनसीईआरटी ही इसको माना जाता है। अब देखिएगा तो कितने वर्ष के नागरिक को, तो ये यूपी टेट में अब तक दस बार आया है दोस्तों, और बिहार टेट में पाँच बार आया है और यहाँ पर आपको बता दें तो झारखंड टेट में भी एक बार आया हुआ है, ठीक है। तो देखिए किसमें था, कहाँ से है, आपके टेक्स्ट बुक से ही है। तो अब भी प्रश्न कहाँ से आ रहे हैं, जैक ले रहा है तो टेक्स्ट बुक से आ रहा है। तो टेक्स्ट बुक के प्रश्नों को देखना नहीं भूलिएगा आप लोग, जो भूल रहे हैं उनको यहाँ पर नुकसान हो सकता है, इसलिए नुकसान न सहे, जुड़ करके जरूर तैयारी कर लें। भारत में कितने वर्ष के नागरिक को वोट देने का अधिकार प्राप्त है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा अट्ठारह वर्ष। कितना हो जाएगा? अट्ठारह वर्ष के नागरिक को वोट देने का अधिकार प्राप्त है यहाँ पे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, किस संविधान संशोधन के तहत मतदाता की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया है, ठीक है। देखिए आपको बता दे रहे हैं, सबसे पहले आपको बता देते हैं प्रारंभ में जो था, प्रारंभ में जो जो था कि मतदाता की आयु 21 वर्ष थी, यानी 21 वर्ष के लोग ही वोट में भाग ले सकते थे या चुनाव दे सकते थे, ठीक है, चुनाव कर सकते थे, लेकिन उसको 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया है। वो किस संविधान संशोधन में किया गया है? तो देखिए, ठीक है, तो यहाँ पर सत्रहवें संविधान संशोधन जो ऑप्शन दिया हुआ है, सत्रहवें संविधान संशोधन, इकसठवें संविधान संशोधन, अट्ठाईसवें संविधान संशोधन या उन्नीसवें संविधान संशोधन, ठीक है। तो इसमें जो किया गया है वो है आपका देखिए इकसठवां संविधान संशोधन में यहाँ पर मतदाता की आयु जो है 21 वर्ष से घटा करके 18 वर्ष कर दिया गया है, ठीक है, इकसठवें संविधान संशोधन। और यह प्रश्न आपको कह रहे हैं कि ये गुजरात आकलन में तो दस बार पूछा गया है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कब घटाया गया, दस बार पूछा गया है। और यूपी में जो यहाँ पर सहायक शिक्षकों को भर्ती होती है उसमें यहाँ पर बीस बार पूछा गया है। देख लीजिए कितना बार पूछा गया है, इसलिए इसको हम नहीं लिखते हैं, बहुत ज्यादा बार ये प्रश्न छप रहे हैं। तो आप सभी टेक्स्ट बुक पर प्रश्न को देखिएगा, यहीं से छप रहा है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, इकसठवां संविधान संशोधन, इकसठवां संविधान संशोधन जो है आ, कब किया गया था? अब बताना है यहाँ पर इकसठवां संविधान संशोधन जो हम बात कर रहे हैं वो कब हुआ था? इकसठवां संविधान संशोधन 1988 में, उन्नीस सौ सतासी में, उन्नीस सौ पचासी में, उन्नीस सौ छियासी में कब हुआ था? इकसठवां संविधान संशोधन शुरू किया गया था, ठीक है। तो आपका देखिए इकसठवां संविधान संशोधन जो है वो यहाँ पर शुरू किया गया था आपका 1988 में। कब किया गया था? 1988 में किया गया था। और इसी 1988 से जो 21 वर्ष के मतदाता थे वो अब 18 वर्ष में ही चुनाव में भाग ले सकते हैं, इस समय संशोधन कर दिया दिया था, ठीक है। तो इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में हुआ था। अगला है ईवीएम का पूर्ण रूप है, ईवीएम का पूर्ण रूप है आपको बताना है, ठीक है। देखिए ये अभी झारखंड में जो एग्जाम हो रहा है ना उसमें सभी में मिला करके आप देखिए तो तीन बार आ गया है। और आप अगर यहाँ पर बात करेंगे यूपी की तो यूपी में पांच बार आया है। और यहाँ पर बिहार की बात करेंगे तो बिहार में जो sahaykadhyapkoं का मेरिट बनता है उसमें दो बार आ गया है, ठीक है। तो ईवीएम का पूर्ण रूप क्या है? Electrical voting machine, electronic voting machine, electronic voter mechanical, electric voting इलेक्ट्रिक वोटिंग मैकेनिकल, कौन सा चीज इसका सही है, ईवीएम का पूर्ण रूप। तो देखिए आप सभी इसको पर्यावरण अध्ययन में भी पूछा जा रहा है और इसको आपको राजनीति शास्त्र में भी पूछा जा रहा है, समझ गए। तो ईवीएम का पूर्ण रूप क्या होगा, तो ईवीएम का पूर्ण रूप यहाँ पर है, आप सभी को बताना है कि क्या होगा यदि आप जानते हैं तो इसका राइट आंसर होगा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन होता है ईवीएम का पूर्ण नाम, ठीक है। भारत में विधानसभा या लोकसभा चुनाव कराने की जिम्मेवारी किनकी होती है? देखिए विधानसभा या लोकसभा जो चुनाव करवाते हैं, ये चुनाव कराने की जिम्मेवारी समय पर किसको होता है, किसको पता होता है कि अब चुनाव होना चाहिए, आचार संहिता लागू किया जाना चाहिए, ये किनके जिम्मे होते हैं आपको बताना है, ठीक है। ये बिहार में अभी तक ये जो प्रश्न है ये पांच बार पूछा गया है शिक्षक भर्ती के लिए, और यूपी में पांच बार पूछा गया है आपका। और इसी तरह से अगर यहाँ गुजरात की बात कीजिएगा तो गुजरात में भी आपका तीन बार प्रश्न आ गया है, ठीक है। और jharkhand में बात कीजिएगा तो jharkhand में अब तक तीन बार प्रश्न आ गया है शिक्षक भर्ती में राजनीति शास्त्र के अंतर्गत, ठीक है ना। तो भारत में विधानसभा या लोकसभा चुनाव कराने की जिम्मेवारी किनकी होती है? भारत निर्वाचन आयोग की, राज्य निर्वाचन आयोग की, आम चुनाव का, आम चुनाव अधिकारी का, या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए भारत में जो विधानसभा या लोकसभा, ये जो देश स्तरीय जो चुनाव हमारे हो जाते हैं, ठीक है, ये चुनाव जो विधानसभा और लोकसभा का हो जाता है, तो इसमें जो होता है मुख्य जिम्मेवारी जो होती है वो आपका भारत निर्वाचन आयोग का होता है ना। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है इसके बारे में घोषणा करती है कि उस राज्य में कब विधानसभा का चुनाव होगा और उस राज्य में कब विधानसभा का चुनाव नहीं होगा, ठीक है। तो भारत निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का जिम्मेवारी होता है विधानसभा और लोकसभा चुनाव करवाने का, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, स्थानीय स्तर का चुनाव कराने की जिम्मेवारी किनकी होती है? देखिए स्थानीय स्तर पर चुनाव कराने की जिम्मेवारी किसकी होती है? भारत निर्वाचन आयोग, राज्य निर्वाचन आयोग, उपायुक्त या कोई नहीं। अब यहाँ पर कहने का मतलब है कि स्थानीय स्तर का चुनाव का मतलब क्या हो गया? तो देखिए स्थानीय स्तर का चुनाव का मतलब कि जो राज्य स्तर का चुनाव है, ठीक है, जो राज्य स्तर का चुनाव है, जैसे हमारे यहाँ पर jharkhand में देखेंगे तो होता है किसका, मुखिया का चुनाव होता है ना, और वार्ड परिषद, वार्ड सदस्य, मेयर चुनाव होता है, तो ये स्थानीय स्तर का चुनाव होता है, ठीक है। तो ये स्थानीय स्तर का चुनाव कराने का जिम्मेवारी किसको होता है? तो देखिए ये स्थानीय स्तर के जो चुनाव कराने के लिए मुख्य दावेदार होते हैं वो होते हैं, देखिए राज्य का है इसलिए राज्य निर्वाचन आयोग, ठीक है। कौन इसका करेगा? राज्य निर्वाचन आयोग का जिम्मेवारी होता है स्थानीय स्तर का चुनाव ना, पंचायत चुनाव हो गया आपका, यहाँ पर वार्ड परिषद, नगर पालिका, ये सब जो भी चुनाव होता है वो आपका जो है यहाँ पर राज्य निर्वाचन आयोग का जिम्मेवारी होता है। राज्य निर्वाचन आयोग इसके लिए घोषणा करती है कि यहाँ पर कब पंचायत चुनाव होंगे और नहीं होंगे, किस तिथि से होंगे, ठीक है। तो राज्य स्तर पर निकाय का जो होता है स्थानीय स्तर पर चुनाव, वो आपका यहाँ पर राज्य निर्वाचन आयोग का जिम्मेवारी में होता है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, सर्वप्रथम ईवीएम का प्रयोग भारत के किस राज्य में हुआ? सर्वप्रथम ईवीएम का प्रयोग भारत के किस राज्य में हुआ ना? सर्वप्रथम भारत ईवीएम का प्रयोग भारत के किस राज्य में हुआ? देखिए ये ये बहुत ही लेटेस्ट और ये क्वेश्चन चल रहा है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चल रहा है। जीके स्टैटिस्टिक्स के अंतर्गत भी ये बहुत बार आ रहा है और आपका यहाँ पर यूपी में तो आ ही गया है। यूपी में अब तक तीन बार दिखेगा शिक्षक भर्ती में आ चुका है। जो यहाँ पर संविदा शिक्षक भर्ती वहाँ पर चल रहा है वहाँ भी चलती है बहालियाँ इसी तरह की, तो वो तीन बार आ चुका है। उसी तरह से आप गुजरात आकलन में देखिएगा तो ये भी तीन बार पूछा गया है और यहाँ पर आपका जो बिहार है इसमें दो बार आपका शिक्षक भर्ती में पूछ दिया गया है, ठीक है। तो सर्वप्रथम ईवीएम का प्रयोग भारत के किस राज्य में हुआ था? केरल में, मध्य प्रदेश में, तमिलनाडु में या किसमें हुआ था? तो देखिए सर्वप्रथम ईवीएम का जो प्रयोग किया गया था ना, वो जो आपका क्लियर होगा उस सर्वप्रथम ईवीएम का प्रयोग आपका केरल में किया गया था। कहाँ किया गया था? केरल राज्य में सर्वप्रथम ईवीएम का प्रयोग किया गया था, ठीक है। देखिए यहाँ पर नोट्स बना दिए हैं आपके लिए जो नोट्स परचेज करते हैं। सर्वप्रथम ईवीएम का प्रयोग केरल के नॉर्थ पारावुर विधानसभा क्षेत्र के लिए उपचुनाव में सीमित मतदान केंद्रों पर उन्नीस में किया गया था, ठीक है। तो अब यहाँ से आप नोट्स भी देख लीजिएगा। सर्वप्रथम ईवीएम का प्रयोग जो है केरल के नॉर्थ पारावुर विधानसभा क्षेत्र के लिए उपचुनाव में किया गया था और सीमित मतदान केंद्रों पर उन्नीस सौ अंठानवे किया गया था, सभी जगहों पर नहीं किया गया था, ठीक है। अगला है पूरे भारत में किस वर्ष के चुनाव में ईवीएम का इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। उन्नीस में केरल के नॉर्थ परावूर में कुछ सीमित क्षेत्रों में किया गया था, देखा गया था कि सही होता है या नहीं होता, लेकिन पूरे जब यह सही निकला तो इसको पूरे भारत में लागू किया गया। तो अब आपको बताना है कि पूरे भारत में किस वर्ष के चुनाव से ईवीएम का इस्तेमाल हो रहा है, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार एक, दो हज़ार चार या दो हज़ार या दो हज़ार उन्नीस, ठीक है, किससे किया जा रहा है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आप यहाँ पर देखेंगे कि ईवीएम का इस्तेमाल पहले सबसे पहले कहाँ किया, केरल में किया गया और कब किया गया, तो उन्नीस सौ अंठानवे के पारावूर में किया गया, ठीक है। अब उसके बाद जो चुनाव यहाँ पर हुए वो कब हुए आपका, तो यहाँ पर 2004 में हुआ, ठीक है, 2004 में हुआ है ना। तो 2004 के चुनाव में जो लोकसभा का चुनाव वो उसमें जो है यहाँ पर पूरे पूरे भारत में आपको बता दे रहे, पूरे भारत में जो है ईवीएम से ही चुनाव करवाया गया, पूरे भारत में ईवीएम से चुनाव करवाया गया। तो पूरे भारत में ईवीएम से चुनाव शुरू जो है वो 2004 से हो चुका है, 2004 ईस्वी से हुआ है, ठीक है, 2004 ईस्वी से हुआ है। अगला है वीवीपैट का फुल फॉर्म क्या है। देखिए वीवीपैट तो ये अबर बार के चुनाव में ही आए थे, पहले से नहीं था। वीवीपैट अबर से पूरे भारत में जो है आपका जो चुनाव हुआ उसमें लागू कर दिया गया आपका। तो वीवीपैट का फुल फॉर्म क्या है, voter verifiable paper audit trail होता है, ठीक है। तो इसका हमने यहाँ पर आंसर ही लिख दिया है आपको, क्योंकि आंसर केवल लिख दिया है, इसको ऑप्शन बहुत ज़्यादा नहीं लिखे हमने। वीवीपैट का फुल फॉर्म क्या होता है आप याद रखिएगा, ये भी प्रश्न आना अब शुरू हो जाएगा क्योंकि ये लेटेस्ट क्वेश्चन होगा आप सभी का, अभी तक ये नहीं आया है लेकिन अब शुरू हो सकता है। Voter verifiable paper audit trail होता है वीवीपैट का फुल फॉर्म, जरूर आप लोग इसको देख लीजिएगा, ठीक है। अगला, सर्वप्रथम वीवीपैट का इस्तेमाल किस राज्य के चुनाव में किया गया? सर्वप्रथम वीवीपैट जो हुआ था उसका इस्तेमाल किस राज्य के चुनाव में किया गया आपको बताना है, ठीक है। नागालैंड, केरल, तमिलनाडु या उत्तर प्रदेश, ठीक है। सर्वप्रथम वीवीपैट का चुनाव कहाँ किया गया? उसके बाद पूरे भारत में लोकसभा चुनाव में आपका किया गया, ठीक है। तो अब देखिएगा यहाँ पर किसमें कहा गया, तो नागालैंड में किया गया था, ठीक है। किसमें किया गया था? नागालैंड में किया गया था और 2019 में पूरे भारत में किया गया था, ठीक है। तो सबसे पहले वीवीपैट का इस्तेमाल नागालैंड के चुनाव में 2013 में किया गया था, देखिए नोट्स बना हुआ है, ठीक है। पूरे भारत में वीवीपैट का इस्तेमाल किस वर्ष के चुनाव से किया जाने लगा? किस वर्ष के चुनाव से किया जाने लगा? चलिए अभी प्रश्न आ ही गया, पूरे भारत में वीवीपैट का इस्तेमाल किस वर्ष के चुनाव से किया जाने लगा? 2004, 2019, 2029 या 2024। तो पूरे भारत में जो वीवीपैट का इस्तेमाल किया गया है वो अबर बार के ही विधानसभा लोकसभा चुनाव में किया गया है और वो है आपका 2024 में किया गया है, 2019 सॉरी 2019 में किया गया है ना, 2019 में किया गया है आपका पूरे भारत में। तो इस तरह से वीवीपैट का इस्तेमाल पहली बार 2019 में किया गया, जिसमें उम्मीदवारों की जो यहाँ पर जो चलती थी शंकाएं कि हमने वोट दिया किसी और को, किस लिए किया गया, तो देखिए यहाँ पर मैं है कि जो उम्मीदवार जो यहाँ पर पार्टी होते हैं उनका ये शंका था कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के बहुत बार ये जब जीत होती थी तो लोगों के मन में यही बात चलता था कि हमने यदि दिया है हाथ छाप को वोट, लेकिन वो मशीन में इस प्रकार की सेटिंग थी कि वो चला गया है पंजा छाप में। तो इसी को दूर करने के लिए क्या किया जाता है कि जब आप वीवीपैट लगा हुआ रहता है तो जब आप चुनाव करते हैं, मतदान करते हैं, तो एक पर्ची निकलती है और उस पर्ची में आपको दिखाता है कि आपने किस उम्मीदवार का मत दिया है, कहीं दूसरे में तो नहीं जा रहा है, तो इसी का चेक के लिए आपको ये पर्ची निकलता है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं कि आपने किस उम्मीदवार को वोट दिया है, वो पर्ची में क्या है। तो ये आपको किससे किया गया है, 2019 से, 2019 से, ठीक है। पारदर्शिता के लिए यह लगाया गया है। देखिए यहाँ पर लिखा है 2019 के लोकसभा चुनाव से पूरे भारत में वीवीपैट का इस्तेमाल शुरू हुआ है। अगला प्रश्न है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? 1902, 1903, 1906 या कोई नहीं। तो देखिए मुस्लिम लीग की स्थापना जो हुई है 1906 ईस्वी में हुई है और ये प्रश्न भी जो है 501 बार से ज़्यादा बार अभी तक एग्जाम में पूछा गया है। मतलब मुस्लिम लीग की स्थापना आप याद रखिएगा 1906 ईस्वी में हुआ है। अगला प्रश्न है, फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन कब हुआ? फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन कब हुआ? 1924 ईस्वी, उन्नीस ईस्वी, उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी या उन्नीस सौ ईस्वी, ठीक है। तो फॉरवर्ड ब्लॉक का जो गठन किया गया है वो आपका उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में है और ये भी प्रश्न 101 बार फॉरवर्ड ब्लॉक से आ गया है, ठीक है। तो हम देखिए केवल वैसे प्रश्न दे रहे हैं जो आपको केवल पाठ्यक्रम पर आधारित है, जो एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक का है, और यहाँ से तो आपको हम बता दे रहे हैं 101% भिड़ेगा ही भिड़ेगा। इसमें आप किसी प्रकार का शंका मत रखिएगा, क्योंकि इतने प्रश्न भरे हुए लेकिन हम उस प्रश्न को यहाँ पर नहीं कर रहे हैं, सिर्फ पाठ्यक्रम। तो आपको हम बता देते हैं, चाहे आप जेटेट की तैयारी करना चाह रहे हैं, चाहे आप यहाँ पर झारखंड आकलन की तैयारी करना चाह रहे हैं, ठीक है, या झारखंड sahaykadhyapk की, ये नोट्स आपके लिए रामबाण काम करेगा, रामबाण औषधि के रूप में काम करेगा ना, कि आपको दो चार नंबर जो कम हो जाता है ना, वो दो चार नंबर जरूर बढ़ा करके आप आइएगा। सिर्फ इतना को अगर यहाँ पर जुड़ करके आप पढ़ लेते हैं और देख लेते हैं तब इसमें रोकने वाला आपको कोई नहीं होता है। तो सारे नोट्स और पीडीएफ यहाँ पर आपको दिए जा रहे हैं, आप जुड़ करके तैयारी कर सकते हैं। राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? देखिए ये तो दिवस आपको हम बता दे रहे हैं, ये अब तक के एग्जाम में अब नए सिरे से देखिएगा तो एक हज़ार एक बार आ गया है और झारखंड टेट में दोनों बार आ गया है। झारखंड टेट में देखिएगा तो दोनों बार आ गया है ना। और इधर देखिएगा आपका जो अभी हाई स्कूल से शिक्षक भर्ती हुआ है उसमें ये राजनीति शास्त्र में हर एग्जाम में पूछा गया है, हर एग्जाम में राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है, इसलिए बहुत ही एम वी वी आई है, इसको आप लोग जरूर देख लीजिएगा। और देखिए आपका टेक्स्ट बुक में बहुत अच्छा तरह से इसको बताया गया है, ठीक है। तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस जो है वो मनाया जाता है आपको पच्चीस जनवरी को, यानी गणतंत्र दिवस से एक दिन पहले आपको जो है मतदाता दिवस मनाया जाता है और ये लागू हो गया है। मतदाता दिवस सभी कोई मनाते हैं, ठीक है। तो ये प्रश्न आपका आया हुआ था। तो इस तरह से यदि आपको पूरे टेक्स्ट बुक पर पाठ्यक्रम पर आधारित सारे प्रश्नों को यदि पढ़ना है तो अभी कभी आप जुड़ जाइएगा और यहाँ से नोट्स पीडीएफ ऑनलाइन परचेज करके आप पढ़ सकते हैं और एक सौ एक प्रतिशत सफलता प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए एक सौ एक प्रतिशत आपको हमारा यूट्यूब टीम गारंटी देता है। वीडियो के अंत तक जुड़े रहें, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।